हेलो एवरीवन, राज्य सेवा परीक्षा का फॉर्म को आप किस तरह स्टेप टू स्टेप फिल कर सकते हैं, वीडियो को एंड तक जरूर देखें। CGPSC pre का एग्जाम जो है 12 फरवरी 2023 को होगा, 10 से 12 बजे के बीच और 3 से 5 बजे के बीच में। ठीक है, अभी प्रारंभिक जो परीक्षा का फॉर्म जो है 1 दिसंबर से 20 दिसंबर के बीच में रात के 12 बजे तक आप फॉर्म को भर सकते हैं। इसके लिए आपको कोई भी शुल्क जो है शुल्क जो है नहीं देना है। आपको सिर्फ पोर्टल शुल्क जो forty seven rupees, forty plus G S T मतलब फोर्टी सेवन रुपीज़ लगेगा वो देना है। अगर कोई गलती हो जाता है तो त्रुटि सुधार के लिए आपको जो है निःशुल्क जो होगा टाइम रहते आपको 21 दिसंबर से लेकर 22 दिसंबर के बीच में आपको निःशुल्क जो है त्रुटि सुधार कर सकते हैं। अगर इसके बाद आप करते हैं तो आपको अंतिम तिथि के बाद में अगर आप कोई सुधार करते हैं तो पाँच सौ रुपया सुधार लगेगा। ठीक है, तो चलिए स्टेप टू स्टेप कैसे फॉर्म को भरना दिखा देता हूँ। इसका ऑफिशियली वेबसाइट CGPSC का ये है। यहाँ पे लॉगिन होने के बाद राइट साइड में ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे। अब फर्स्ट में लिखा है स्टेट सर्विस एग्जामिनेशन 2022। यहाँ पे ऑप्शन दिया पहला तो आप जो है इसके Notification को डाउनलोड कर सकते हैं। सेकंड में दिया हुआ है क्या चीज़, ठीक है, फर्स्ट से आप डाउनलोड करके पढ़ लीजिए इंस्ट्रक्शन। सेकंड में जो न्यू हैं, जो पहली बार भर रहे हैं, वो अपना नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी सभी को फिल करके ओटीपी जनरेट कर लेंगे। आपको पासवर्ड आपके ईमेल आईडी में मिल जाएगा। जो ऑलरेडी रजिस्टर्ड कर चुके हैं, कई फॉर्म भर चुके हैं, वो थर्ड नंबर को क्लिक करेंगे। देखिए ऑलरेडी रजिस्टर्ड कैंडिडेट जो पहले हम फॉर्म भरते थे, अभी एक दो साल से कंटिन्यू इसी से ही लॉगिन करके हो रहा है। तो यहाँ पे आपको स्टार्टिंग में जो ईमेल आईडी और पासवर्ड जो आपने लॉगिन किया था वो यहाँ पे क्लिक करना, अगर भूल गए हैं तो नीचे दिया हुआ है फॉरगेट, उसमें कर सकते हैं। मैं आईडी, ईमेल आईडी और पासवर्ड को डाल कर लॉगिन कर लेता हूँ। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे लॉगिन कर लिया। अब यहाँ पे आपको जो करंट में जो आपको दिख रहा है CGPSC का स्टेट सर्विस का, वो दिखेगा। आपने अभी तक जितना भी फॉर्म भरा है उसका भी इंफॉर्मेशन यहाँ पे आपको दिखने को मिलेगा। ठीक है, अब चलिए स्टेप टू स्टेप हम इसको अप्लाई करते हैं स्टेट सर्विस एग्जाम 2022 का। याद रखना है 1 दिसंबर से 20 दिसंबर के बीच आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। जो भी इन्फॉर्मेशन जो स्टार्टिंग में आपने दिया था वो सारा चीज़ यहाँ पे आपको दिया हुआ है। अगर आपको चेंजेस करना चाहते हैं तो चेंजेस कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे कुछ न्यू ऐड हुआ है, बर्थ प्लेस को पूछ रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे आप डाल दीजिए। उसके बाद थोड़ा सा देखिए चेंजेस कुछ कुछ चीज़ है, बाकी तो ऑटोमेटिक आपको आ जाएगा। यहाँ पे आपको सेलेक्ट ऑप्शन दिया है, जैसे ये रोल नंबर मैंने जो डाला हुआ है डेट ऑफ बर्थ के प्रूफ के लिए, तो मैंने टेंथ के मार्कशीट को डाला हुआ है। ठीक है, ऐड कर दिया हूँ इसमें। अब थोड़ा सा नीचे आएंगे हम, ठीक है, इसको आप अच्छे से देख लीजिए। टेंथ के मार्कशीट में डेट ऑफ बर्थ दिया रहता है तो उसके आधार पर हम डालें। अब नेक्स्ट में यहाँ पे आप छत्तीसगढ़ के निवासी हैं क्या पूछ रहे हैं, तो बिल्कुल यस। तो कौन से डिस्ट्रिक्ट से हैं वो बता देना। जैसे मैं राजनांदगांव तो, तो राजनांदगांव का डाल दिया हूँ नाम। उसके बाद ये किस क्षेत्र में आता है, अर्बन या रूरल पूछ रहा है, तो ये जो कि शहरी क्षेत्र और ग्रामीण पूछ रहा है, तो ये अर्बन क्षेत्र में आता है।
ठीक है, शहरी। अब नीचे में यहाँ पे कैटेगरी के बारे में पूछ रहा है कि आप ओबीसी से आते हैं या एस टी एस सी, तो मैं ओबीसी से आता हूँ, तो मैं इसका सारा सर्टिफिकेट नंबर, अभी कुछ इशू आ रहा है इसमें कि 2020-19 से लेके यहाँ तक का उसका सॉल्यूशन जो है आप उसमें पढ़ सकते हैं Notification में। तो मैंने सारा चीज़ जो इन्फॉर्मेशन जो दिया हुआ है सब चीज़ डाल दिया हूँ मैं। आप पीएचई विकलांग जितने भी और है बाकी एक बार आप पढ़ सकते हैं, बाकी सभी जो है नो रहेगा। ठीक है, अगर कुछ लगता है तो आप उसको यस कर सकते हैं। तो सेवन नेक्स्ट पे कंटिन्यू करेंगे तो आगे यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे आपको क्या करना है, आपका जो परमानेंट एड्रेस है वो फिल कर देना है जैसे, और नेक्स्ट में आपको स्टेट चॉइस करना है, जैसे छत्तीसगढ़ से हूँ, राजनांदगांव ज़िले से हूँ मैं। वो चीज़ को स्टेप टू स्टेप सही आपको फिल करना है, यही बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। ठीक है, तो सारा चीज़ मैं फिल कर दिया हूँ। पिन कोड और नियरेस्ट आपको पुलिस स्टेशन कौन सा है ये भी फिल कर देना है। वेरिफिकेशन के टाइम जब आता है तो यही इम्पोर्टेंट काम आता है। उसके बाद में आपको यहाँ पे सारा क्वालिफिकेशन टेंथ से लेके आपने पोस्ट ग्रेजुएशन तक सारा चीज़ जो भी किया हो, चाहे डिप्लोमा कोर्स किया हो, कोई भी चीज़ किया हो, वो सारा चीज़ आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन स्टेप टू स्टेप देना है। तो सबसे पहले मैंने बारहवीं का जो है स्टेप टू स्टेप, सबसे पहले दसवीं मैंने हायर स्कूल का डाला, उसके बाद हायर सेकेंडरी का डाला। तो ये लाइन से मैं अभी डाल देता हूँ, जल्दी से फिल कर देता हूँ। ठीक है, हायर सेकेंडरी का मैंने फिल कर लिया, उसके बाद मैंने ग्रेजुएशन का भी फिल कर लिया, मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन भी किया तो उसका भी कर लिया, और साथ ही साथ मैंने पीजीडीसी डिप्लोमा भी किया तो वो भी मैंने सारा चीज़ फिल कर दिया। इसी तरह आप सारा चीज़ आप जो है करने के बाद मैं प्रमाणित करता हूँ, इस पर टिक करेंगे और आगे बढ़ जाएंगे नेक्स्ट पे। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको वर्क एक्सपीरियंस पूछ रहा है, अगर आप कहीं गवर्नमेंट, सेमी गवर्नमेंट या प्राइवेट जो भी करें यहाँ पे आपको फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको फ़ोटो और सिग्नेचर को ऐड करना है। ठीक है, अगर आपने पहले भी फिल किया होगा तो आपको ऑप्शन नहीं देगा। उसके बाद यहाँ पे पोस्ट पूछ रहे हैं किस पोस्ट के लिए, तो हम स्टेट सर्विस एग्जाम का कर रहे हैं। अब यहाँ पे कुछ पोस्ट का रिक्वायरमेंट पूछ रहा है जो कि आपको इसको टिक यस और नो में बताना है। तो पहला यही पूछा है कि ग्रेजुएशन डिग्री जो है कोई भी एनी स्ट्रीम गवर्नमेंट से जो ऑथराइज्ड है उस यूनिवर्सिटी से आपने किया है, तो बिल्कुल मैंने ग्रेजुएशन का डिग्री जो है गवर्नमेंट ऑथराइज्ड से किया हुआ। उसके बाद पूछ रहे हैं क्या आप फाइनल ईयर या सेमेस्टर जिस रिजल्ट का वेटेड कर रहे हैं क्या, नहीं तो मैं पास आउट हो चुका हूं तो मुझे यहाँ पे नो करना है। ठीक है, इसमें क्या है, जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट है वो भी इस फॉर्म को भर सकते हैं, इसीलिए ये ऑप्शन दिया हुआ है। अगर आप पास आउट हो चुके हैं तो इसको नो करके आगे बढ़िए, क्योंकि हम फाइनल ईयर के स्टूडेंट नहीं हैं। ठीक है, तो उसके बाद मैं प्रमाणित करता हूँ। ये हो जाने के बाद आगे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे।
तो चलिए यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि मैं प्रमाणित करता हूँ, क्वालिफिकेशन डिटेल जो भी है सब चीज़ सही है। उसके बाद यहाँ पे एप्लीकेशन में आपने ए टू जेड जो स्टार्टिंग में आपने जो नाम लिखा था ना, सेम ए टू जेड नाम जैसे भी अगर पॉइंट भी लिखा होगा स्पेस करके भी, वैसे ही आपको यहाँ पे ए टू जेड लिखना है मैट्रिकुलेशन दसवीं के नाम के अनुसार जो आपने पहला डिटेल दिया था। देखिए मैच क्यों नहीं हो रहा था, क्योंकि मैंने जो नाम में क्या था वहाँ पे थोड़ा सा पॉइंट का जो बिंदी लिखा था वो मैंने क्लिक किया। उसके बाद मेरा फॉर्म जो है पूरा स्टेप टू स्टेप आ गया। जो जो इन्फॉर्मेशन देखिए पॉइंट लिखा हुआ ना, इसी के कारण है। आपका पूरा मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, सारा चीज़ जो है पूरा आ जाएगा। यहाँ पे एक बार चेक कर लेना, कोई भी मिस्टेक लगता है तो आप पीछे जा सकते हैं, ठीक है। ये देखिए अपना नाम, फोटो, सब चीज़ जो है यहाँ से देख लीजिए। अब यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट है आपको एग्ज़ाम सेंटर चॉइस करना है। आपके ही सिटी में ये एग्ज़ाम सेंटर अट्ठाईस ज़िलों में दिया जाएगा, ठीक है। तो ये मैं राजनांदगांव चॉइस कर लीजिए मुझे एग्ज़ाम सेंटर। अब यहाँ पे देखिए चार्जेस डिटेल दिया हुआ है। देखिए आपने जितना भी फॉर्म भरा है वो फ्री सर्विस अवेलेबल है, कोई भी आपसे चार्जेस नहीं ली जा रही है। सिर्फ आपको पोर्टल चार्जेस देना है जो कि चालीस रुपये है, जीएसटी अठारह परसेंट करके फोर्टी सेवन रुपीज़ हो जाता है। आई here bye पे क्लियर करेंगे, ठीक है, फोर्टी सेवन रुपीज़ और पे नाउ पे क्लिक कर देंगे। तो चलिए I agree पे कर देते हैं, एग्री हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन देगा, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड और नेट बैंकिंग। यहाँ पे यूपीआई ऑप्शन नहीं दिया, देना चाहिए था क्योंकि बहुत लोग यूपीआई से करते हैं। तो यहाँ पे मैं डेबिट कार्ड से करता हूँ। आपके पास भी डेबिट कार्ड होगा, चाहे पेटीएम का हो, फ़ोन जिसका भी हो, एयरटेल पेमेंट सभी। तो यहाँ पे आप जो है इसको फिल कर लीजिए। उसके बाद में थोड़ा सा वेट करना है, आपका ओटीपी आपके मोबाइल नंबर जिस रजिस्टर्ड बैंक से रजिस्टर्ड होगा उसमें आएगा। तो मैं ओटीपी को यहाँ पे फिल कर देता हूँ। थोड़ा सा वेट करते हैं। उसके बाद मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे। थोड़ा सा आपको वेट करना है, नेट अच्छा से रखना है। आपका पेमेंट जो है देखिए राइट साइड में your payment has been successful process. तो देखिए ये इस तरह आप इजीली अपने फॉर्म को मोबाइल से ही भर सकते हैं फॉर्म को। तो देखिए यहाँ पे आपको डिटेल आ जाएगा और एक्शन पे क्लिक करेंगे तो आप फ्यूचर में कभी भी अपने फॉर्म को प्रिंट कर सकते हैं। यहाँ पे सबमिट लिखा, आपका आईडी और सबमिट और पैड लिखा बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ज़रूरी है। सेव करके रख लीजिए पीडीएफ को, ये लिखा होना ज़रूरी है क्योंकि अगर ये नहीं लिखा है, अनपेड लिखा है, मतलब आपका फॉर्म सबमिट नहीं हुआ है। आईडी आ चुका है आपका, सारा डिटेल आपको यहाँ से मिल जाएगा, ये देखिए, ठीक है। आपका ट्रांजेक्शन डिटेल भी यहाँ से मिल जाएगा। I hope video अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसी तरह जितना फॉर्म है सभी के बारे में और लाते रहूँगा।